Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning दोस्तों, सुबह के आठ बज गए हैं। आज हम लोग देखेंगे G7 में शामिल होगा भारत। आखिर जो है G7 जो सम्मेलन होता है उसमें भारत अब शामिल होगा। इसके पहले जो है देखिए हमने जो प्रवासी भारतीयों के लिए चलाया गया अभियान है उस पर चर्चा की हुई है, जिसमें मिशन सागर पार्ट टू जो आपका है, पार्ट टू में हमने जो है समुद्र सेतु और वंदे भारत मिशन पर चर्चा की है। आज हम लोग चर्चा करेंगे कि G7 जो शिखर सम्मेलन है तो G7 में कौन-कौन से देश आते हैं, पहले हम इसको देखेंगे। तो G7 में हमारे France, Germany, Italy, Britain, Japan, Canada और अमेरिका इसके सदस्य हैं। इसे ग्रुप ऑफ सेवन यानी कि G7 कहा जाता है। तो चलिए हम चर्चा करते हैं कि जो भारत है उसको जो है इसमें शामिल करने की योजना बनाई जा रही है और उसे आमंत्रित भी किया गया है। इस बार का जो G7 सम्मेलन होना था वो 10 जून से 12 जून को होना था। तो उसमें होता क्या है कि चूँकि हर बार जो है जितने सदस्य हैं एक एक देश जो है हर बार इसकी अध्यक्षता करते हैं और इस बार इसकी अध्यक्षता अमेरिका के पास थी। तो डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा कि अब उस पर चर्चा करते हैं हम कि छियालीसवां G7 सम्मेलन का आयोजन इसी साल 10 जून से 12 जून तक होना था, लेकिन फिलहाल इस सम्मेलन को टाल दिया गया है। कोरोना की वजह से यह सम्मेलन टाल दिया गया। 2020 में होने वाले G7 सम्मेलन की अध्यक्षता अमेरिका के पास है। तो जो इस वर्ष 2020 में G7 सम्मेलन होना था उसकी अध्यक्षता अमेरिका को करना था। आगे देखते हैं कि आज हम बात करेंगे कि G7 2020 की कि आखिर क्यों इस सम्मेलन को टाला गया, क्या इस फैसले की वजह भारत है, या साथ ही जानेंगे कि क्या G7 ये कैसे काम करता है और इससे जुड़े कुछ और तथ्यों को हम आज चर्चा के द्वारा बताएंगे। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारत समेत चीन के धुर विरोधियों को शामिल करने के लिए इस सम्मेलन को आखिरी वक्त पर इस सम्मेलन को आखिरी वक्त पर सितंबर तक के लिए टाल दिया है। ट्रंप का कहना है कि उन्हें नहीं लगता कि G7 ठीक से यह दर्शाता है कि दुनिया में क्या चल रहा है। देखिए इसमें जो है जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनकी एक रणनीति है जिसके तहत जो चीन के विरोधी देश हैं उन सभी देशों को एकत्रित कर रहा है और चीन को घेरने के लिए ये योजना बनाई जा रही है। आगे देखते हैं कि साथ ही उन्होंने क्या कहा कि सम्मेलन यह सम्मेलन देशों का एक बहुत पुराना समूह है। इस संगठन में शामिल सभी सात देश कोरोना वायरस से बुरी तरह से प्रभावित हैं। भाई चूंकि सातों देश जो है बुरी तरीके से प्रभावित हैं कोरोना की वजह से और चीन को कई बार खरी खोटी सुना भी चुके हैं। चूँकि आप लोग जानते होंगे कि जो कोरोना की शुरुआत हुई वो चीन शहर से ही हुई है, इसीलिए प्रत्येक देश जो है चीन को खरी खोटी सुना रहा है। आगे देखते हैं, कोरोना वायरस के कारण दुनिया भर में आलोचनाओं का सामना कर रहा चीन दुनिया भर की सबसे शक्तिशाली अधिक शक्तियों का संगठन करने में सं, मतलब कि फिर से देखिएगा इसको, क्या हमने कहा कि चीन दुनिया भर की सबसे शक्तिशाली आर्थिक शक्तियों के संगठन में भारत के शामिल होने से बुरी तरीके से प्रभावित है। भाई चूंकि भारत अगर शामिल हो जाएगा G7 में तो चीन के जो विरोधी हैं उसमें से भारत भी एक है। तो अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भारत समेत चीन के धुर विरोधियों को शामिल करना चाहता है। बता दें कि छियालीसवें G7 शिखर सम्मेलन का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 10 जून से 12 जून तक आयोजन होना था। तो इसमें शामिल जो करना चाहते हैं, किन देशों को जो है शामिल करना चाहते हैं डोनाल्ड ट्रंप, आइए उसको देखते हैं हम। तो डोनाल्ड ट्रंप G7 में भारत, रूस, साउथ कोरिया और ऑस्ट्रेलिया को शामिल करना चाहते हैं। तो चूंकि ये सभी भारत चाहे हो गया, चाहे रूस हो गया, चाहे साउथ कोरिया हो गया, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो गया, चीन के साथ सभी के कुछ ना कुछ लफड़े हैं। भारत का जो है अभी हाल ही में चल ही रहा है, ऑस्ट्रेलिया का भी जो है चीन के साथ विवाद चलता ही रहता है। तो इसीलिए जो है चीन के जो विरोधी दल हैं उन्हीं उन्हीं को जो है डोनाल्ड ट्रंप शामिल करना चाहते हैं। आगे देखते हैं कि इन देशों का चीन के साथ संबंध अच्छे नहीं हैं। बता दें कि भारत के साथ जहां लद्दाख की सीमा पर तनातनी चल रही है, जैसा कि अभी हमने बताया, वहीं ऑस्ट्रेलिया के साथ भी चीन के संबंध सही नहीं हैं। चीन ने हाल ही में ऑस्ट्रेलिया से आयात होने वाले जौ और मांस पर प्रतिबंध लगा दिया। भाई चीन जो था वो ऑस्ट्रेलिया से आयात करता था जौ और मांस का, उस पर जो है चीन ने प्रतिबंध लगा दिया। G7 सम्मेलन क्या है, कौन-कौन से देश इसके सदस्य हैं और इसका गठन कब हुआ, अब हम इस पर चर्चा करते हैं। तो आइए देखते हैं।
G7 दुनिया की विकसित अर्थव्यवस्थाओं का एक समूह है। जितनी भी विकसित अर्थव्यवस्था हैं, जैसे फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, इटली हो गया, ब्रिटेन हो गया, जापान हो गया, कनाडा हो गया और अमेरिका, इसके सदस्य हैं। इसे ग्रुप ऑफ सेवन यानी कि G7 कहा जाता है। औद्योगिक रूप में विकसित देश, देशों का यह समूह खुद को कम्युनिटी ऑफ वैल्यूज यानी कि कम्युनिटी ऑफ वैल्यूज का मतलब क्या होता है कि मूल्यों का आदर करने वाला समुदाय कहलाता है। तो आइए आगे देखते हैं। मानव, मानवाधिकारों की सुरक्षा, स्वतंत्रता और लोकल कानून का शासन, ठीक, लोकतंत्र कानून का शासन, आर्थिक समृद्धि व निरंतर विकास इसके मुख्य सिद्धांत हैं। दुनिया की अर्थव्यवस्था की चाल व रफ्तार को निर्देशित करने में महत्वपूर्ण भूमिका मानी जाती है। दुनिया को की कुल आबादी का जहां दसवीं हिस्सा इन देशों में शामिल है, वहीं वैश्विक जीडीपी में इन देशों की 40% भागीदारी है। अगर हम बात करें तो 1970 के दशक में जब वैश्विक आर्थिक मंदी और तेल संकट बढ़ रहा था, तब फ्रांस के तत्कालीन राष्ट्रपति वैलेरी जिस्कार्ड डी स्टेंग मतलब स्टेइंग ने G7 की आधारशिला रखी थी। तो G7 की आधारशिला 1970 में रखी गई थी और 1975 में G7 का गठन हुआ था। तो 1975 में G7 का गठन हुआ और 1970 में इसकी आ, मतलब कि आधारशिला रखी गई थी। फिर वहीं आगे बात करें तो मंदी और तेल संकट बढ़ रहा था, तब फ्रांस के तत्कालीन राष्ट्रपति जो थे उन्होंने इसकी शिला रखी थी। आगे वही बात करें तो 1975 में G7 का गठन हुआ, तब इसमें सिर्फ छह संस्थापक देश थे और इसे जी सिक्स के नाम से जाना जाता था। मतलब स्टार्टिंग में इसे जी सिक्स के नाम से जाना जाता था। तो तब जो है कनाडा इसमें शामिल नहीं था। यह सम्मेलन पहली बार 1975 में ही फ्रांस की राजधानी पेरिस के पास रंबोइले में हुआ था। फिर आगे देखते हैं कि 1976 में कनाडा की इस समूह में एंट्री हुई, मतलब 1976 में कनाडा इसमें शामिल हुआ, तब जाकर इस समूह का नाम G7 रखा गया। वहीं उन्नीस सौ अट्ठानबे में रूस भी इसमें शामिल हुआ, लेकिन क्रीमिया पर कब्जे के कारण 2014 में इसे समूह से निकाल दिया गया। G7 के रूप में जाना जाने मतलब तब इसे G7 के रूप में जाना जाने लगा। G7 एक अनौपचारिक संगठन है। अनौपचारिक संगठन का मतलब ये हुआ कि इसका ना ही कोई मुख्यालय है और ना ही चार्टर या सचिवालय है, मतलब G7 का कोई भी मुख्यालय नहीं है। वहीं अगर हम आगे बात करें तो प्रत्येक सदस्य बारी-बारी से इस समूह की अध्यक्षता करता है। मतलब जो इसमें सात सदस्य हैं, सात देश हैं, तो प्रत्येक सदस्य जो है इसकी अलग-अलग जो है साल, जैसे इस बार अगर अमेरिका कर रहा है तो अगली साल जो है हमारा रूस करेगा, तो अगले साल मतलब इसी तरह हर साल अलग-अलग जो है अध्यक्षता करते हैं। दो दिवसीय वार्षिक शिखर सम्मेलन की मेजबानी करता है। यह प्रक्रिया एक चक्र में चलती है। शिखर सम्मेलन के अंत में एक रिपोर्ट जारी की जाती है जिसमें सहमति वाले बिंदुओं का जिक्र होता है। सम्मेलन में भाग लेने वाले लोगों में G7 देश के राष्ट्र प्रमुख, यूरोपियन कमीशन और यूरोपियन काउंसिल के अध्यक्ष शामिल होते हैं। फिर वहीं आगे बात करें तो G7 में शामिल देश में क्या है खास, मतलब जो G7 में शामिल देश हैं उनमें खास क्या है। तो G7 में जो देश शामिल हैं वे कई मामलों में दुनिया में शीर्ष स्थान पर कायम हैं। तो जैसे अगर हम बात करें तो ये देश दुनिया में सबसे बड़े निर्यातक हैं। इन देशों के पास सबसे बड़ा गोल्ड रिजर्व है। ये देश यूएन के बजट में सबसे ज़्यादा योगदान देते हैं। ये सभी सात देश दुनिया में सबसे बड़े स्तर पर परमाणु ऊर्जा का उत्पादन करते हैं। वहीं अगर हम आगे चर्चा करें तो G7 में किन-किन संस्थाओं को बुलाया जाता है ये देखते हैं। तो G7 बनने के बाद इसके शुरुआती दौर में इसमें शामिल सात देश ही इसके सम्मेलन में भाग लेते थे। लेकिन हुआ क्या, 1990 के दशक के अंतिम दौर में एक नई परंपरा की शुरुआत हुई। G7 के सम्मेलनों में कई अन्य संस्थाओं को भी बुलाया जाने लगा। तो जो कई अन्य संस्था थी वो कौन-कौन सी थी देखते हैं। इनमें अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा agency, World Trade Organization, United Nations, African Union इसमें शामिल है। वहीं अगर हम आगे देखें तो इसके अलावा G7 सम्मेलन में समय-समय पर अन्य देशों को भी आमंत्रित किया जाता रहा है। ऐसे देश जो आर्थिक रूप से प्रगति कर रहे हैं उन्हीं को इसमें बुलाया जाता है। G7 की परंपरा रही है कि जिस देश में यह सम्मेलन आयोजित किया जाता है वही इसकी अध्यक्षता करता है। साथ ही मेजबान देश ही सम्मेलन में किन किन मुद्दों पर बात होगी इसका निर्धारण करते हैं। आगे बात करें तो आपको बता दें कि पिछले साल फ्रांस के राष्ट्रपति एमैनुअल मैक्रों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को G7 शिखर सम्मेलन के लिए आमंत्रित किया था। अमेरिका द्वारा G7 सम्मेलन को टालना और भारत समेत कई और देशों को आमंत्रित करने की बात करना इस ओर इशारा करता है कि चीन को घेरने के लिए अमेरिका गुट बना रहा है। G7 की बैठक में अमेरिका कोरोना वायरस और कोरोना वायरस और साउथ चाइना सी मुद्दे पर चीन के खिलाफ बड़े कड़े प्रतिबंधों के लिए अपने गुट का मजबूत करने की कोशिश कर रहा है। तो ये हमने जो है आज चर्चा की। अब देखिए, अगर जो है आप नहीं देखे हो, ये सीरीज लगातार चलती रहती है, कुछ ना कुछ जो है हम आपको ज़रूर बताते हैं। जैसे कि इसके पिछला जो हमारा वीडियो था उसमें हमने बताया था प्रमुख वाद्य यंत्र और वादक तथा संगीतकार। ठीक, तो आज हम अपना वीडियो यहीं पर रोकते हैं और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। Have a nice day.